हेलो दोस्तों स्वागए थे टेक्नोलोजी फॉरवल में आज की वीडियो में बात करने वाले एक्सपेडिया ग्रूप से एक जोब निकला हुआ है जो दो जार तेस बिचे के लिए है और यह जोब है डेटा साइंस के रूप में आपको काम करने को मौका मिलेगा बहुत अच साइंस का ग्रोथ फ्यूचर में बहुत अच्छा है तो अब डेटा साइंस में आगर डायरेक्ली आपको काम करने के मौका मिलता है तो यह बहुत अची बात है अपलाई कीज़ेगा में भी आपका हो जाए इसमें बहुत सारे चीज़े बतायागे है कि टीम डोटेशनल चाहिए मुलेगा वहेदा कि आपकी इंट्र Cartland की ऐसाइफ है आपको फिर दुसरे टीम में टेक्डियोचा कव्टोन ł hacen काम करने के बाद आपको जो है एक परमाने सिन को स्राइव डाल में आपको बैश दिया जाएगा और इस स्विक हैं बैश सकते इस में और ऌで जो है एक local office में बेज़ा जाएगा जिसमें expedia group के बारे में बताए जाएगा business के बारे में बताए जाएगा साती साथ laptop setting वेगर सारा meeting manager के साथ करना पड़ेगा फिर उसके बाद जो है आपको फिर जो है depth में जो है एक technical professional skills के लिए सिखाया जाएगा सारे चीजे mention यहां पर किया हुआ है जब आप अप्लाइब कर रहें तो इसको चेक आउट कर ले पूरा दर से पर ले इसको तो सारा चीज यहां पर लिखा हुआ है पैंइफीट्स भी आप देख सकते हैं यहां पर मिल सकता आपको बैनिफिट्स भी ट्रेवल डिसकॉंस बिए उसके बाद यहां पर आप देख सकते हैं मैं technical की बात कर रहा हूं आप को आप कौन-कौन अप्लाइब कर सकता है इसको तो अपलाइब करने का जो च्प्राइब से बैचलर डिगरी या फिर मास्टर डिगरी कर रहा है मार्गेटिंग साइंस से उसके बाद मैतेमेटिक से अनलेटिक से सारे चीज़ होनी चाहिए और जो कंडिडेट होना चाहिए वह दिसमबर 2022 चाहिए और यह सारे चीज़ आपको ऑफिस में जाकर करना पड़ेगा यह गुरुगाओं ऑफिस के लिए ही यह जॉब लोकेशन गुरुगाओं होगा ठीक है यहां पर आप देख सकते हैं आपको जो इसकिल्स होना चाहिए आपको एसकुल आना चाहिए आब अखरी लेंगवेज आना चीए और पाइटन भी आद आब यह जांते हैं तो इसकी स्कुल्स नहीं जानते में जाहिए न चाहिए आपके लिए मचर सोना ची थोड़ा बहुत मस्निऊन ननिंग पिंग दोने चाहिए तो यह आप apply कर सकते हैं तो बहुत अच्छी company है apply कीज़े में भी आपका हो जाए ठीक है apply करने का simple तरीका यहाँ पर दिया हुआ है अब apply करके यह वर्कडेप प्रॉफाइल में आप क्लिक करेंगे तो उसके बाद यहाँ पर जैसे apply करेंगे अब वर्कडेप प्रॉफाइल म आपका लोगिन किया हुआ है अगर है तो वहां से लोगिन करके अब अंदर जा सकते हैं और वहां से apply कर सकते हैं otherwise आप जो है वर्कडेप प्रॉफाइल create करेंगे यहाँ पर create account करने का है और create करने के बाद लोगिन करके अब apply करेंगे वीडियो अच्छा लेगे तो लाइक क